श्रीनगर में डल झील के खूबसूरत नज़ारे निश्चित रूप से बेहद सुकून देते हैं, लेकिन यहाँ के मंदिरों में आपको एक अलग सी शांति मिलेगी। एक से बढ़कर एक खूबसूरत मंदिरों में से एक है शंकराचार्य मंदिर, जहाँ पर भारत का समृद्ध इतिहास आज भी जीवित है। जी हाँ, यह वो मंदिर है जहाँ पर मुगल शासक शाहजहां ने स्तंभ बनवाया था। तो चलिए देखते हैं और बात करते हैं इस मंदिर से जुड़ी और भी रोचक बातों के बारे में। अब बात करते हैं शंकराचार्य मंदिर तक कैसे पहुंचे। मंदिर तक पहुंचने के लिए आपको डल गेट के सामने से ई रिक्शा और किराए पे गाड़ियां आसानी से मिल जाएगी, जो आपको एक निर्धारित स्थान पर छोड़ देगी। उस स्थान से आपको फिर ऑटो रिक्शा लेकर मंदिर के मुख्य द्वार तक पहुंचना होता है। आप चाहे तो ये दूरी पैदल भी तय कर सकते हैं। अब बात करते हैं शंकराचार्य मंदिर के टाइमिंग के बारे में। मंदिर सुबह छह बजे खुलता है। यहाँ का प्रवेश द्वार सेना के कर्मियों के द्वारा संरक्षित है और आठ बजे तक ये खुला रहता है। बात करते हैं शंकराचार्य मंदिर श्रीनगर बस स्टैंड से कितनी दूरी पर है, तो शंकराचार्य मंदिर श्रीनगर बस स्टैंड से करीब ढाई किलोमीटर की दूरी पर है, जबकि रेलवे स्टेशन से यह मंदिर 18 किलोमीटर की दूरी पर है। बस स्टेशन से ई रिक्शा या ऑटो लेना सही रहता है, जबकि रेलवे स्टेशन से ऑटो या टैक्सी बेहतर साधन रहेंगे। अब बात करते हैं शंकराचार्य मंदिर पर चढ़ने में कितना समय लगता है। सामान्य दिनों में शंकराचार्य मंदिर के दर्शन करने में करीब 30 मिनट लगते हैं, लेकिन विशेष पर्व जैसे कि शिवरात्रि, रामनवमी, सावन आदि के दिनों में दो से तीन घंटे का समय लग सकता है। अब बात करते हैं क्या शंकराचार्य मंदिर में फोटोग्राफी की अनुमति है। मंदिर के चारों ओर का नज़ारा इतना बेहतरीन है कि आप फोटो लिए बिना नहीं रह पाएंगे। खैर, मंदिर में फोटोग्राफी का पाबंद सिर्फ गर्भगृह के अंदर है, बाकी स्थानों पर आप फोटो क्लिक कर सकते हैं। तो आइए नजर डालते हैं मंदिर से जुड़ी और भी रोचक बातों पर। शंकराचार्य पहाड़ी और मंदिर श्रीनगर शहर की पहचान है। यह एक बहुत ही ऐतिहासिक पहाड़ी है। इसके शीर्ष को प्राचीन कश्मीर की वास्तुकला वाली एक संरचना से सजाया गया है। प्राचीन कश्मीर के विरासत स्थलों में से एक सुप्रसिद्ध शंकराचार्य पहाड़ी और इसके शीर्ष पर एक स्थित मंदिर है, जिसे ज्येष्ठेश्वर मंदिर और पास पहाड़ भी कहा जाता है। श्रीनगर से लगभग पाँच किलोमीटर की दूरी पर यह पहाड़ी है, जिसकी ऊंचाई 1100 फीट है। यह मंदिर बेहद लोकप्रिय और भगवान शिव को समर्पित है। यह मंदिर जो शंकराचार्य पहाड़ी के ऊपर स्थित है, वो जबरवान पर्वत का हिस्सा है। अमरनाथ यात्रा के दौरान तीर्थयात्री इस मंदिर में आते हैं और यात्रा के दौरान शिव की पवित्र जो छड़ी होती है उसको मंदिर तक ले जाया जाता है। शिवरात्रि और हैरात जैसे फेस्टिवल को यहाँ पर बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। शंकराचार्य मंदिर तक पहुँचने के लिए टोटल 243 सीढ़ियाँ बनाई गई है। वह बहुत खड़ी नहीं है और आसानी से आप इसे चढ़ सकते हैं, लेकिन गर्भगृह तक पहुंचने के लिए आपको और तीस सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती है।
बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने कार पार्किंग के लिए जगह के साथ मंदिर के आधार पर एक मोटर योग्य सड़क भी बनाई हुई है। ये घोड़े जो आपको रास्ते में दिखाई दे रहे हैं, ये यात्रियों के लिए नहीं है। माल सामान और जरूरी चीजों को नीचे से ऊपर मंदिर तक पहुंचाने के लिए इन घोड़ों का यूज होता है। सीढ़ियां चढ़कर जिस रास्ते से यात्री लोग ऊपर मंदिर की ओर जाते हैं, इस रास्ते से ये घोड़े लोग नहीं जाते हैं। पहाड़ के रास्ते से अलग रास्ते से वो लोग ऊपर जाते हैं। तो शंकराचार्य मंदिर के दर्शन करने के लिए आपको पैदल ही ये सारी सीढ़ियां खुद ही चढ़नी पड़ेगी। जब आप नीचे से ऊपर मंदिर तक सीढ़ियों से जा रहे होते हैं तो रास्ते में साइड में आपको कुछ स्टॉल ऐसे दिख जाएंगे जिसमें आपको धार्मिक सामग्रियां सुवेनियर के तौर पे मिल जाएगी, जैसे कि धार्मिक किताबें, लॉकेट, ये सारी चीजें आपको जो है वो मिल जाएगी। आप चाहे तो उसे खरीद सकते हैं।
वो स्वयं देवतों का राजा बन बैठा। सभी देवता अपने के जल से हुआ और एक क्षण में ही।
मंदिर की सीढ़ियों पर फारसी भाषा में लिखे दो अभिलेख हैं, जिसके अनुसार इस मंदिर की स्थापना सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में की गई थी। दूसरे अभिलेख के अनुसार सोलह सौ चवालीस ईस्वी में शाहजहां ने मंदिर की छत और स्तंभ बनवाया था। राजा गोपादित्य ने तीन सौ इकहत्तर ईसा पूर्व के आसपास पहाड़ी पर एक तीर्थ स्थल के रूप में मंदिर का निर्माण करवाया था, इसीलिए उनके नाम पर ही इस मंदिर का नाम रखा गया था। इसके साथ कई नाम जुड़े हुए हैं, जिनमें गोपादारी हिल, संतिमाना पर्वत, कोहे सुलेमान, तख्ते सुलेमान शामिल हैं। गर्भगृह में भगवान शिव का विशालकाय लिंग स्थापित है। इस मंदिर की शैली को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि यह छठी या सातवीं शताब्दी में बनाया गया था। कुछ समय पश्चात श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए डोगरा शासक महाराजा गुलाब सिंह ने मंदिर में पत्थर की सीढ़ियों का निर्माण करवा दिया था और साथ ही इस मंदिर की मरम्मत भी करवाई थी। हिंदुओं का यह एक धार्मिक स्थल होने के अलावा यह मंदिर एक महान पुरातात्विक महत्व भी रखता है। आठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में आदि शंकराचार्य जी ने इसका दौरा किया और बाद में आदि शंकराचार्य जी ने इस स्थान पर कश्मीर यात्रा के दौरान यहाँ पर ठहरे भी थे, इसीलिए इस मंदिर का नाम गोपादारी से बदलकर शंकराचार्य मंदिर कर दिया गया था।
कश्मीरी पंडितों का दृढ़ विश्वास है कि आठवीं शताब्दी ईस्वी में एक भारतीय वैदिक विद्वान और उपदेशक आदि शंकराचार्य जी ने इस मंदिर का दौरा किया था और तब से वे उनके साथ जुड़े हुए हैं। मंदिर और पहाड़ी का नाम उन्हीं के नाम पर पड़ा और यही उस समय क्षेत्र की आस्था थी और शिव और शक्ति का मिलन, जिसे शक्तिवाद कहा जाता है। इस मंदिर का न केवल धार्मिक दृष्टि से बल्कि वास्तुशिल्प की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें अष्टकोणीय आकार और घोड़े की नाल का वक्र शामिल है, जो आज भी इसके निर्माण के अंतिम चरण में देखा जाता है। गोपादित्य के समय में युज आसफ नाम के एक भविष्यवक्ता गोपादारी शंकराचार्य पहाड़ी पर आए थे और उनके द्वारा इसका जीर्णोद्धार किया गया था। डोगरा राजा गुलाब सिंह ने मंदिर की ओर से दुर्गा नाग से पहाड़ी तक सीढ़ियां बनवाई थी। 1925 में मैसूर के महाराजा कश्मीर आए और उन्होंने मंदिर में इसके चारों ओर पांच और शीर्ष पर एक विद्युत सर्च लाइट लगवाई और बिजली की लागत को निधि देने की घोषणा की। महाराजा ने बिजली की लागत भी वहन की थी। 1961 में द्वारका पीठ के शंकराचार्य ने मंदिर का दौरा किया और आदि शंकराचार्य जी की मूर्ति मंदिर में स्थापित की थी। इस मंदिर को बौद्ध वास्तुकला का प्रतीक भी माना जाता है। निर्माण की सही तारीख और वर्ष स्पष्ट नहीं है। हालांकि पहाड़ी और संरचना को प्राचीन काल से ही पवित्र माना जाता रहा है। इसके इतिहास के बारे में सबसे महत्वपूर्ण जानकारी कल्हण नामक एक प्राचीन इतिहासकार ने राजतरंगिणी में दी है, जो कश्मीर और उत्तर पश्चिम भारत के राजाओं के बारे में प्रसिद्ध ऐतिहासिक इतिहासकार है। उनके अनुसार इस पहाड़ी को जीतलार्क या जेठालारक और बाद में गोपादारी पहाड़ कहा जाता था। वह ये भी लिखते हैं कि राजा गोपादित्य ने आर्यभूमि से आए ब्राह्मणों को पहाड़ के नीचे की भूमि दी थी। भूमि दान को गोपा अग्रहार कहा जाता था। मंदिर की यह अधिरचना हाल की है, लेकिन आधार और सीढ़ियां बहुत पुरानी है। मंदिर से जुड़ी अन्य ऐतिहासिक हस्तियों में अशोक का पुत्र जलोका शामिल है। गोंदनीय राजवंश के अशोक कश्मीर क्षेत्र के राजा हुआ करते थे। ऐतिहासिक रूप से यह कई धर्मों से जुड़ा हुआ है, जिनमें फारसी और मुस्लिम भी शामिल है। चौंतीस ईसा पूर्व से तेरह ईस्वी की अवधि के दौरान के बाद के शासकों ने इसमें सुधार किए और अतिरिक्त पूजा स्थल जोड़े। राजा जैन उल अब्दीन बुंद शाह ने इसकी छत का जीर्णोद्धार कराया, जो भूकंप के दौरान गिर गई थी। मुगल शासन के दौरान 1616 में औरंगजेब के साथ कश्मीर की यात्रा पर गए एक फ्रांसीसी चिकित्सक फ्रांसियोस बर्नियर ने मंदिर के बगल में एक छोटी मस्जिद की उपस्थिति तब दर्ज की थी। बताया गया है कि बादशाह जहांगीर रानी नूरजहां के साथ पहाड़ की चोटी पर आते थे एंड पुरातत्व और अंतिम डोगरा राजा हरि सिंह के प्रधानमंत्री पंडित आर सी काक के अनुसार भी यहाँ पर मंदिर मस्जिद के अवशेष देखे गए थे।
कश्मीर में सिख शासन के बाद लंबे समय तक अनुपयोगी रही इस मस्जिद को प्रताप सिंह के समय में डोगरा शासन के दौरान एक सफाई अभियान में गिरा दिया गया था। मान्यता के हिसाब से कई लोगों का मानना है कि इस पहाड़ी पर इस्लाम के आगमन से बहुत पहले सुलेमान, जिसे सोलोमन और सैंडीमैन भी कहा जाता है, नामक व्यक्ति ने विजय प्राप्त की थी। ऐसा माना जाता है कि वह अपने सिंहासन पर बैठा था और राक्षसों और पक्षियों सहित सभी लोग उसके पूर्ण आदेश के अधीन थे। शासकों के बीच भीषण लड़ाई का उल्लेख भी किया गया है, जिन्हें गोपादारी पहाड़ियों पर शरण लेनी पड़ी थी और फिर पहाड़ियों की निचली साइड से एक मार्ग भी मिला था। सुलेमान अपने अनुयायियों और अपनी गद्दी के साथ वहां गए थे। तब से इसका नाम तख्त सुलेमान, पहाड़ी का नाम कोहे सुलेमान और कश्मीर का नाम बागे सुलेमान पड़ गया था। यूज असफ कोई और नहीं बल्कि स्वयं यीशु है, जो यहूदियों की एक खोई हुई जनजाति की तलाश में यहाँ आए थे। हालांकि अधिकांश अधिकारियों का मानना है कि इसका कोई सबूत नहीं है और यह सब काल्पनिक और विवादास्पद है। कि अधिकांश अधिकारियों का मानना है कि इसका कोई सबूत नहीं है और यह सब काल्पनिक और विवादास्पद है। हालांकि ऐतिहासिक अभिलेख यूज आसफ नामक व्यक्ति की ओर संकेत भी करते हैं। जब आप पहाड़ की चोटी और मंदिर तक पहुंच जाते हैं तो वहां से एक और आपको विशाल डल झील, हाउस बोट और आसपास के क्षेत्र और दूसरी ओर आपको बर्फ से ढके पहाड़, हरे पर्वत, दक्षिण कश्मीर की बस्ती और घने जंगलों का शानदार दृश्य भी देखने को मिलता है। गर्भगृह से कुछ सीढ़ियां नीचे उतरने के बाद आपको पत्थरों से बना ही एक छोटा सा कमरा दिखाई देता है, जिसे शंकराचार्य जी की तपस्या स्थल माना जाता है। आप इस कमरे में अंदर जाके दर्शन कर सकते हैं।
शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय नमः।
शंकराचार्य जी की तपस्या स्थल से थोड़ी ही दूरी पर एक कुंड है, जिसे गौरी कुंड के नाम से जाना जाता है। कच्चा रास्ता बना हुआ है, आप चाहे तो वहां पर भी जा सकते हैं। मिशन कश्मीर, पुकार जैसी बॉलीवुड मूवीज का शूटिंग भी यहाँ पर हुआ है और एक प्रसिद्ध गाना जय जय शिव शंकर ये भी यहीं पर फिल्माया गया है।
यह मंदिर एक वास्तुशिल्प चमत्कार है। यह एक ठोस चट्टान पर टिका हुआ है। 20 फुट लंबे अष्टकोणीय आधार शीर्ष पर एक वर्गाकार इमारत को यह सहारा देता है। केंद्र 6 से 7 मीटर के व्यास वाले एक वृत्त से बना हुआ है और उसके प्रवेश द्वार 1 से 2 मीटर चौड़े हैं। दीवारें 8 फीट की बनी हुई है। चौकोर मंदिर के चारों ओर की छत पर दो दीवारों के बीच घिरे एक पत्थर की सीढ़ियों से पहुंचा जा सकता है। सीढ़ियों के विपरीत दिशा में एक द्वार आंतरिक भाग की ओर जाता है, जो योजना में गोलाकार एक छोटा और अंधेरे कक्ष में आपको ले जाएगा। भूवैज्ञानिकों का कहना है कि यह पहाड़ी पृथ्वी की गहराई से मैग्मा के विस्फोट से बनी ज्वालामुखीय चट्टान से बनी हुई है। वास्तव में कश्मीर घाटी को घेरने वाले पहाड़ काफी हद तक इन ज्वालामुखीय चट्टानों से ही बने हुए हैं, जिसका निर्माण 320 मिलियन वर्ष पहले मैग्मा के विस्फोट के साथ शुरू हुआ था।
इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं जल्द एक नए वीडियो के साथ।